जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, कई चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिसमें आपकी मेहनत कम पड़ जाती है। कहने का तात्पर्य है कि आप जितनी भी मेहनत लगाते हैं लेकिन आप उस काम में सफल नहीं हो पाते हैं। तो ऐसे कामों के लिए आपको कोई ना कोई ऐसी दैविक शक्ति की आवश्यकता होती है जो आपकी मदद करे, जिससे आप उस काम में सफल हो सकें। कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने जाहिर में लोगों के बीच में ये बात कही है कि उनकी सफलता में उनका जो कर्म का योगदान था उससे अधिक उनके नसीब का योगदान था। तो कहने का तात्पर्य है कि जब भी आप कोई काम करते हैं और उसमें यदि आपको थोड़ा सा कुछ कम पड़ जाता है, तब आपको यकीनन किसी न किसी ऐसी शक्ति की मदद की आवश्यकता होती है और ऐसा काम आपको करना ही चाहिए कि जिससे आप उस काम को पूरा कर सकें। तो एक ऐसा ही उपाय आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि जिसमें यदि आप कोई ऐसा बड़ा काम करने के लिए जा रहे हैं कि जिसमें आप पूरे नहीं पड़ पा रहे हैं और कुछ ना कुछ कमी रह जाती है, तो ऐसे में यदि आप ऐसा कोई उपाय कर लेते हैं तो आपके वह काम बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से पहुंचेंगे और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बताता हूं वह उपाय कि जिसको करने से आपके बड़े-बड़े काम बहुत ही आसानी से हो जाएंगे। जिन कामों में अभी तक आपको बहुत दिक्कत आती थी, बहुत मेहनत करने के बावजूद जो काम में आप सफल नहीं हो पाए, वह काम आपके बहुत ही आसानी से हो जाएंगे। अंक शास्त्र से संबंधित यह उपाय है। मैं हर बार कहता हूं कि अंक मनुष्य के जीवन में बहुत ही महत्व का रोल अदा करते हैं, बहुत ही महत्व का स्थान रखते हैं। जो कोई भी व्यक्ति सफल होना चाहता है अपने जीवन में, उसको कहीं ना कहीं अंकों का सहारा अवश्य ही लेना पड़ता है। जो कोई भी व्यक्ति अंकों का सहारा लेकर आगे बढ़ता है उसको बड़ी-बड़ी सफलताएं मिलती हैं। तो ऐसा ही एक उपाय आज मैं बताने वाला हूं कि यदि आप कोई भी ऐसा काम करने के लिए जा रहे हैं कि जिस काम में आप लंबे समय से प्रयत्न कर रहे हैं लेकिन वह काम नहीं हो पा रहा है, कोई ऐसा काम है कि जिसको आप करने के लिए भरसक प्रयत्न कर चुके हैं, अपनी पूरी शक्ति लगा चुके हैं, ताकत लगा चुके हैं, तन मन धन हर तरीके से आप प्रयत्न कर चुके हैं, लेकिन फिर भी यदि वो काम आपके नहीं हो रहे हैं तो यकीनन आपको कोई ना कोई ऐसी दैवीय शक्ति की आवश्यकता है। और ऐसा ही एक नंबर आज मैं आपको दूंगा।
कि इस नंबर को आप जैसे ही बोलना प्रारंभ करेंगे, आपको उस काम से संबंधित व्यक्ति मिलने लग जाएंगे। पैसे की आवश्यकता है तो पैसों की व्यवस्था होने लग जाएगी। जहाँ कहीं भी आपको कमी पड़ रही थी उस काम में सफल होने में, वह कमी की अब आपूर्ति होने लग जाएगी। उस कमी के लिए जो कुछ भी आपको चाहिए वह चीज़ें आपको मिलने लग जाएंगी। तो दोस्तों, इसके लिए जो नंबर बोलना है वो मैं बता देता हूँ आपको कि कौन सा नंबर बोलना है। पहला अंक आपको बोलना है नौ। नौ नंबर आपको वो हर चीज़ दिला देगा जिसकी आप कामना करते हैं। इसके बाद आपको बोलना है छः का अंक, जो भौतिकता से जुड़ा हुआ अंक है। तो भौतिक सुख से यदि आप कोई भी कामना करते हैं तो इस अंक को आप बोलें। इसके साथ में आप बोलें एक का अंक, जो मान सम्मान को प्रदान करता है। इसके बाद आपको बोलना है सात का अंक, जो शुभदायी है, जो लाभदायी है। तो आपको जो अंक बोलना है वो है नौ, छः, एक और सात। इस नंबर को आपको मन ही मन बोलना है। जैसे ही आप किसी काम के बारे में ठानते हैं, प्रारंभ करने के लिए जा रहे हैं, लंबे समय से कोशिश कर रहे हैं, नहीं सफल हो पा रहे हैं, ऐसा कोई भी काम है तो ऐसा काम दोबारा से जब भी आप स्टार्ट करने के लिए जा रहे हैं तो मैंने जो नंबर बताया है उन नंबर्स को, उन नंबर्स की विशेषताओं के साथ में मन ही मन बोलना प्रारंभ करें। आप जब भी इन नंबर्स को मन ही मन बोलेंगे तो कल्पना करें कि ये नंबर आपको क्या प्रदान करेगा और मन ही मन इस नंबर को आप जपना चालू कर दें, बोलना प्रारंभ कर दें। आप देखेंगे कि आपका वो जो काम था जिसमें अभी तक इतनी विघ्न बाधाएं आती थी, वो निर्विघ्न संपन्न हो जाएगा। तो दोस्तों, यदि आपका कोई भी ऐसा काम है जो नहीं हो पा रहा, आपके आसपास में कोई व्यक्ति है जिसका काम नहीं हो पा रहा है, तो ये नंबर आप उन्हें बताएं। ये नंबर को लगातार बोलते रहने से आपका काम बन जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।